हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। तो सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। कैसे हैं बाबू आप सब, एक बार बता दीजिए आप लोग कैसे हैं। आवाज़ की क्वालिटी और वीडियो की क्वालिटी कैसी है एक बार आप लोग सभी बच्चे बता दीजिए। और आप लोग एक बार लाइव आ जाइए, हम भी लाइव आ चुके हैं। आप लोग एक बार कंफर्म कर दीजिए कि ताकि क्लास को स्टार्ट कर दीजिए। यहाँ पे देखिए आज का जो क्लास होने वाला है बिहार बोर्ड परीक्षा के लिए, यहाँ पे देखिए इंग्लिश का हम टॉप VVI 40 objective प्रश्न बताने वाले हैं जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। और यहाँ पे देखिए मिक्स क्वेश्चन है जिसमें क्या है बाबू, बुक से भी क्वेश्चन है और यहाँ पे देखिए ग्रामर से भी क्वेश्चन है। और यहाँ पे आपको ये कंफर्म होगा कि जो हम चैप्टर पढ़ा चुके हैं, यानी 2 चैप्टर अभी तक क्लियर हुआ है, वो चैप्टर से क्वेश्चन आएगा तब आपको बनाने में कैसा लग रहा है, और जो हम नहीं पढ़ाए हैं वो चैप्टर से क्वेश्चन आएगा तो आपका तब आपको बनाने में कैसा लगेगा। यहाँ देखिए ये तो आपको बिल्कुल कंफर्म होने वाला है कि हमारे पढ़ाई से आपको कितना फायदा है कितना नुकसान है। तो यहाँ पे देखिए आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड परीक्षा के लिए 100 मार्क्स इंग्लिश का काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न पढ़ने वाले हैं। तो आप लोग क्या कीजिए बाबू, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। क्या करना है बाबू, एक बार आप लोग सुन लीजिए, चैनल को क्या कीजिए बाबू, सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो आप लोग क्या करना है, सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पे करना है। लाइक बहुत ही कम बच्चे किए हैं, फटाफट मॉर्निंग है, फटाफट लाइक कर दीजिए बाबू, सभी बच्चे एक बार लाइक कर दीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो यहाँ पे हम अपना व्हाट्सएप नंबर लिख देते हैं 91 35 74 20 24। आप इस पे मैसेज करके बोलिए सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। और यहाँ पे देखिए ऑनलाइन टेस्ट आपका चल रहा है, फिजिक्स का ऑनलाइन टेस्ट आपका चल रहा है, जाके आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे दीजिए। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देने नहीं आता है और एक PDF डाले हैं बाबू किसका, तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन बैंक का, तो आप लोग जाके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। नहीं आता है तो हम लास्ट तक बने रहिएगा, हम आपको बताएंगे कैसे डाउनलोड करना है। तो बाबू बिना किसी देरी के अब यहाँ पे हम लोग एक एक ऑब्जेक्टिव को पढ़ेंगे और एक एक ऑब्जेक्टिव आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो एक एक प्रश्न आप लोग याद कर लीजिएगा। तो चलिए बाबू पहला प्रश्न जैसे है कि Mahatma Gandhi was written the lesson, Mahatma Gandhi के द्वारा कौन सा पाठ लिखा गया है। कहने का मतलब है कि महात्मा गांधी के द्वारा कौन सा पाठ लिखा गया है। लेसन का मतलब क्या होता है वो पाठ। तो हम लोग को पता है कि यहाँ पे महात्मा गांधी की जी के द्वारा इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, यानी यहाँ पे देखिए भारतीय सभ्यता और संस्कृति लिखी गई है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, हमारा ए ऑप्शन सी ऑप्शन क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो हम पढ़ाए हैं, तो कितना अच्छा आप लोग पहले से ही जवाब दे रहे हैं। सी सी हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं, लेकिन आप लोग जवाब दे रहे थे सी सी, बहुत ही अच्छा लगा। तो यहाँ पे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बाबू। अब यहाँ पे आ जाइए व्याकरण, यहाँ पे देखिए सॉरी ग्रामर से प्रश्न आ गया। अब यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे लिखा है कि Dash I go out sir, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, dash I go out sir, choose the correct, यहाँ पे देखिए एक्सुलरी वर्ब। अब यहाँ पे देखिए हम तो आपको बढ़ाए नहीं है, लेकिन नहीं समझ में आएगा, लेकिन व्याकरण यहाँ पे देखिए जब से हम ग्रामर पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे 100% आपको यहाँ पे समझ में आना जरूरी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 100% आपको समझ में आ जाएगा। अभी आपको नहीं आ रहा है, जिस दिन हम वर्ब पढ़ाने लगे, टेंस पढ़ाने लगे, पैसिव वॉइस, सब ग्रामर अगर स्टार्ट किए ना तो बाबू 5 से 6 क्लास में पूरा ग्रामर फिनिश टाइटा फिश कर देंगे। और जिसको ग्रामर नहीं आता, इंग्लिश से डर लगता है, उसके लिए तो बाबू रामबाण है। कमजोर स्टूडेंट तो पूरा यहाँ पे सीख जाएंगे इंग्लिश हमसे। यहाँ पे देखिए इसका जवाब दीजिए कि dash I go out sir, choose the correct, यहाँ पे देखिए एक्सुलरी वर्ब, तो यहाँ पे क्या लगेगा, dash go out sir, dash I go out sir, तो यहाँ पे क्या लगेगा, may I go out sir. यहाँ पे क्या हो जाएगा, मे का प्रयोग करेंगे, क्या बाबू, may I go out sir. तो यहाँ पे कौन से ऑप्शन में है बाबू, यहाँ पे देखिए ए वाला ऑप्शन में है, तो may I go out sir आप लोग बोलते भी हैं, कक्षा से बाहर जाते हैं आप लोग तो बोलते हैं may I go out sir या may I go in madam, चाहे कुछ भी यहाँ पे आप लोग बोलते हैं। यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न क्या है बाबू कि civilization is the state of development of a dash. यहाँ पे देखिए हम आपको ये पढ़ा चुके हैं कि यहाँ पे देखिए सिविलाइजेशन is the, यहाँ पे देखिए स्टेट डेवलपमेंट ऑफ ए, यानी क्या होता है, मानिए कहने का मतलब है सिविलाइजेशन का मतलब क्या होता है बाबू, यहाँ पे देखिए सभ्यता, यानी हमारे सभ्यता को कौन बढ़ाएगा। क्वेश्चन में लिखा है कि हमारे सभ्यता को कौन बढ़ाएगा, तो कौन बढ़ाएगा, जानवर बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे, पक्षी बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे, नॉन लिविंग थिंग्स बढ़ाएंगे ये भी नहीं बढ़ाएंगे, कौन बढ़ाएगा बाबू, पीपुल, लोग बढ़ाएंगे। हमारी सभ्यता को आगे कौन बढ़ाएगा, डेवलपमेंट कौन करेगा, तो कौन करेगा बाबू, पीपुल करेंगे। यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, can it be true, यहाँ पे क्या लिखा है, can it be true negative sentence, यानी इसका निगेटिव सेंटेंस हमको बनाना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इट, यहाँ पे देखिए can be true कि can it not be true, ये तो ऐसे ही गलत सेंटेंस हो गया, कांट ये भी गलत सेंटेंस हो गया। यहाँ पे देखिए it could not be true, ये भी गलत सेंटेंस हो गया। यहाँ पे देखिए इसका क्या होगा, लिखा क्या है कैन, यहाँ पे देखिए can it be true लिखा है, इसको क्या मतलब सुटेबल निगेटिव सेंटेंस बनाना है, तो इसका निगेटिव क्या बनेगा, तो इसका बनेगा it can be true. यहाँ पे इसका क्या, इसका निगेटिव सेंटेंस बनाना है तो क्या बनेगा, it can be true. यहाँ पे क्या होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन का आंसर दीजिए तो बाबू बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये पढ़ा पढ़ाया प्रश्न है, तो इस प्रश्न को आपको आंसर देने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता होगा 100% कि simple living and high thinking, यानी यहाँ देखिए सिंपल रहना और बहुत ज़्यादा सोचना, उच्च सोचना किसकी सभ्यता में है, किसका बेस है, किसकी सभ्यता में है बाबू? तो यहाँ पे अमेरिकन सिविलाइजेशन नहीं बाबू। यहाँ पे देखिए जो हमारा इंडियन सिविलाइजेशन है, इंडिया की जो सभ्यता है उसमें क्या है, सिंपल रहना और उच्च सोचना बाबू हमारी सभ्यता में शामिल है। तो सभी को पता है यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे क्या लिखा है कि we should be, यहाँ पे देखिए काइंड डैश एनिमल, तो चूज the यहाँ पे देखिए सूटेबल प्रोपोजिशन। यानी यहाँ पे आप लोग देखते चलिए क्या क्या हमको ग्रामर में पढ़ना है, प्रोपोजिशन पढ़ना है, वर्ब पढ़ना है, पैसिव वॉइस टू इनटू, यहाँ पे देखिए पैसिव वॉइस टू यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, active voice to passive voice, passive voice to active voice. यहाँ पे देखिए निगेटिव आपको पढ़ना है वर्ड, यहाँ पे देखिए बहुत सारा चीज़ पढ़ना है, सभी चीज़ें हम आपको पढ़ाएंगे। यहाँ पे लिखा है we should be kind dash animal, choose the suitable preposition. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, we should be kind dash animal, by animal, thought animal, at animal, यहाँ पे टू एनिमल। बताइए यहाँ पे फटाफट आंसर बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहाँ पे हो जाएगा we should be kind by animal. क्या होगा बाबू, we should be kind by animal हो जाएगा, थॉट एनिमल नहीं होगा, एट एनिमल नहीं होगा, टू एनिमल नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाई एनिमल हो जाएगा। इसे आप लोग याद रखिएगा। अभी बाबू समझ में नहीं आता होगा, लेकिन जिस दिन से ग्रामर पढ़ाने लगेंगे ना, तो जैसे ये आपको समझ में आता है 100% आएगा आपको। यहाँ पे बताइए कि India glory is that is, और ये सब क्या होता है बाबू, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न होता है। तो सभी को पता है कि India glory is that is क्या होता है, इमूवेबल। तो यहाँ पे देखिए कौन से ऑप्शन में है, इमूवेबल। यहाँ पे देखिए ए वाला ऑप्शन में है, ए ऑप्शन क्या होगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये पढ़ा चुके हैं चैप्टर, तो कितना अच्छे से आप लोग आंसर दे रहे हैं, लेकिन जो नहीं पढ़ाए हैं उसमें कितना आपको दिक्कत हो रहा है, आप लोग खुद देखिए कितना दिक्कत हो रहा है। 8 नंबर प्रश्न बताइए कि चूज the correct spelled, यानी यहाँ पे आपको बताना है कि करेक्ट स्पेलिंग आपको यहाँ पे चूज करना है, या तो देगा करेक्ट स्पेल्ट या करेक्ट स्पेलिंग देगा। तो यहाँ पे आप लोग बताइए कि क्विक का स्पेलिंग क्या होता है, फटाफट बताइए बाबू, क्विक का स्पेलिंग किसको याद है। तो यहाँ पे देखिए QUEIK ये गलत है, QUIEK गलत है, QUICK ये सही है। क्विक का स्पेलिंग क्या होता है, QUICK। तो यहाँ पे क्या होगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसे आप लोग सही कर दीजिएगा बाबू। लाइक बहुत कम है, क्यों लाइक कम है बाबू, फटाफट लाइक कीजिए तो। और यहाँ पे आ गया एकदम आप लोगों वाला प्रश्न बाबू, यहाँ पे लाइक कीजिए फटाफट, यहाँ पे सभी बच्चे एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर दीजिए। इंग्लिश का बहुत ही धमाकेदार क्लास हमारे पास होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ पे बताइए 9 नंबर कि my experiment with truth, यानी सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसके द्वारा लिखा गया है। यानी कहने का मतलब है my experiment with truth is written by, यानी सत्य के मेरा मतलब सत्य के साथ मेरा प्रयोग ये किसके द्वारा लिखा गया है। तो हम आपको क्या बताए थे बाबू, तो ये महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, बी ऑप्शन पे टिक कीजिएगा। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बिल्कुल सही, यानी 100% इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 10 नंबर 10 नंबर प्रश्न है कि we are dash to यहाँ पे पुअर। अब बताइए यहाँ पे लिखा गया we are dash the poor, हमको क्या करना चाहिए गरीबों की। यहाँ पे आपको क्या करना है बाबू, चूज करेक्ट वर्ब, वर्ब पढ़ना हमको बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे पहले आप लोग बता दीजिए यहाँ पे क्या लिखा गया है कि you are dash the poor, तो you are helping the poor, help नहीं होगा, हेल्प्ड नहीं होगा, कुछ नहीं होगा बाबू। यहाँ पे क्या लगेगा, you are helping the poor. क्या बाबू, you are helping the poor, यानी सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए 11 नंबर कि यह 11 नंबर प्रश्न है कि द यहाँ पे देखिए माइंड is a restless. यहाँ पे देखिए जैसे हम समरी पढ़ा रहे थे आपको इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का, तो यहाँ पे देखिए इतना भारी है क्वेश्चन ही, लेकिन वो आप लोग पढ़ लिए हैं तो आपको हल्का हल्का लग रहा है कि माइंड is restless bird होता है, मन एक अशांत पक्षी होता है, तो आपको पता है कि mind is a restless bird हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर जवाब क्या दे, माइंड is a क्या है, तो mind is a restless bird है। It more get more, यहाँ पे देखिए it mind जितना भी इसको मिलता है वो असंतुष्ट रहता है, तो यहाँ पे क्या होगा, बर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे Shibei was a 12 year old dash boy, यानी जो सिबेई था 12 साल का, कहाँ का लड़का था, इंडिया का था कि जापान का था कि कोरिया का था कि चाइनीज था, बताइए यहाँ पे बाबू कि सिबेई जो था 12 साल का कहाँ का लड़का था, तो ये एक जापानीज बॉय था। सिबेई बाबू क्या था बाबू, 12 साल का जापानीज बॉय था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, जापानीज कहाँ पे है, डी ऑप्शन में है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 13 नंबर। अब बताइए यहाँ पे ये सभी पढ़ाया हुआ है तो देखिए कितना मजा आ रहा है आपको बनाने में, पढ़ाया हुआ है तो देखिए कितना ज्यादा मजा आ रहा है आपको बनाने में। अब बताइए कि डैश वेयर सेटिस्फाइड विथ, यहाँ देखिए स्मॉल विलेज, कौन बाबू यहाँ पे पूछा गया है कि कौन हमारे छोटे से गांव में संतुष्ट थे, तो हमारे पूर्वज। हम पढ़ाए थे ना कि छोटे से गांव में संतुष्ट है कौन, तो हमारे पूर्वज। वो शहर में रहना पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो जानते थे कि वहाँ पे नॉन वायलेंसिंग, थीफिंग, यहाँ पे देखिए किडनैपिंग, यानी अशांति से भरा हुआ है शहर। तो वो क्या थे बाबू, छोटे से गांव में रहना वो पसंद करते थे। कौन, तो आवर इंसर्टर्स, यानी हमारे पूर्वज। आवर इंसर्टर्स यानी हमारे पूर्वज, पूर्वज होता है बाबू इंसर्टर्स का मतलब, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारे पूर्वज। ए ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 14 नंबर। अब यहाँ पे बताइए कि which nation has been called, यहाँ पे देखिए द, यहाँ पे देखिए यंगेस्ट स्टेट ऑफ, यहाँ पे देखिए एंशिएंट पीपुल, यानी कहने का मतलब है कि यहाँ पे देखिए कौन सा ऐसा राष्ट्र है जहाँ पे यहाँ पे देखिए युवाओं की संख्या यानी युवाओं का देश बोला जाता है। यानी इसका कहने का मतलब है कि कौन सा ऐसा राष्ट्र है, कौन सा ऐसा देश है जिसको हम लोग युवाओं के नाम से जानते हैं। तो यहाँ देखिए जो भारत है, भारत में क्या है बाबू, युवाओं की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो इसको यहाँ देखिए यंगेस्ट, यहाँ देखिए नेशन कहा जाता है, नेशन कहा जाता है। यंगेस्ट नेशन किसे कहा जाता है बाबू? तो भारत को कहा जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बाबू। अगला यहाँ पे देख लीजिए क्या है, 15 नंबर। और 15 नंबर प्रश्न क्या है यहाँ पे देखिए कि the mind is a restless bird, मन एक अशांत पक्षी है। कहने का मतलब mind is a restless bird, मन एक अशांत पक्षी है, which always remains, यानी और वो क्या खोजता है, तो बाबू यहाँ पे देखिए which always remains क्या हो जाएगा, अनसेटिस्फाई हो जाएगा। कभी भी वो क्या होता है, कभी भी वह क्या होता है, असंतुष्ट होता है। जितना भी मिल जाता है मन को वो क्या रहता है बाबू, अनसेटिस्फाइड रहता है, असंतुष्ट रहता है। तो यहाँ पे क्या होगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि what is the primary instrument of national purpose. यहाँ पे कहने का मतलब है तरक्की का पहला साधन क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि what is the primary instrument of, यहाँ पे देखिए नेशनल पर्पस। तो यहाँ पे देखिए पढ़ाई की यानी तरक्की का पहला साधन क्या है, तो हमारा एजुकेशन है। कौन यहाँ पे देखिए किस पार्ट का है, तो भारत is my home का है। और भारत is my home के लेखक कौन है, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन है, जिनका जन्म हैदराबाद में हुआ था 1897 में। ये आप लोग याद रखिएगा। What is the primary instrument of national purpose, यहाँ देखिए तरक्की का पहला साधन, सबसे पहला साधन क्या है, तो बाबू शिक्षा है। सबसे ज्यादा शिक्षा जरूरी है, तभी तरक्की होगा। यहाँ पे अगर अनपढ़ यहाँ पे लोग रहेंगे तो तरक्की नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, 17 नंबर। 17 नंबर प्रश्न क्या है कि Mahatma Gandhi was a more, क्या थे Mahatma Gandhi was a more, क्या थे, फार्मर थे कि पॉलिटिशियन थे, इकोनॉमिक्स थे, कि सोशल यहाँ पे देखिए रिफॉर्म्स थे, यहाँ पे देखिए रिफॉर्मर्स थे, कि स्पिरिचुअल लीडर थे। तो जो महात्मा गांधी थे वो स्पिरिचुअल लीडर थे बाबू। क्या थे बाबू, एक स्पिरिचुअल लीडर थे। डी ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, इसका सही जवाब होने वाला है। आप लोग बाबू जो प्रश्न बता रहे हैं ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो भी प्रश्न बता रहे हैं कॉमन प्रश्न है, मोस्ट VVI है, इसे आप लोग याद जरूर कर लीजिएगा। ये प्रश्न आपके एग्जाम में बाबू जरूर आता है। इसी प्रकार का ग्रामर का भी प्रश्न क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, सभी आप लोग याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए ग्रामर का प्रश्न आ गया कि I live dash London, यानी I live choose the suitable, यहाँ पे देखिए प्रोपोजिशन, प्रोपोजिशन से आपके एग्जाम में आने वाला 5 से 7 प्रश्न रहेगा, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। I live dash London, in London, at London, of London, from London, बताइए। तो बहुत ही आसान प्रश्न है। चलिए बाबू जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी, किसी का नाम नहीं ले रहे हैं क्योंकि जल्दी जल्दी क्लास कराना है। यहाँ देखिए I live dash London, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, I live in London, मैं लंदन में रहता हूँ। I live, मैं लंदन पर नहीं रहता हूँ, मैं लंदन का नहीं रहता हूँ, मैं लंदन से नहीं रहता हूँ। यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैं लंदन में रहता हूँ, यानी इन मतलब क्या होता है मैं, तो क्या हो जाएगा I live in London, मैं लंदन पर रहता हूँ। नहीं बाबू, लंदन पर कौन रहेगा, यहाँ देखिए मैं लंदन का रहता हूँ नहीं, मैं लंदन से रहता हूँ नहीं, लंदन में रहता हूँ। इन मतलब क्या होता है मैं लंदन में रहता हूँ, तो इन हो जाएगा इसका राइट आंसर। ये आप लोग याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा बाबू, यहाँ पे 19 नंबर है कि ही यूज्ड एट, यहाँ आप देखिए चीफ वेपन, यानी ही यूज्ड यानी क्या, महात्मा गांधी कौन सा हथियार रखते थे, महात्मा गांधी कौन सा चीफ वेपन रखते थे। तो यहाँ पे सभी को पता है कि उनका चीफ वेपन पहला था ट्रुथ, और यहाँ पे देखिए नॉन वायलेंसिंग, यानी ट्रुथ का मतलब पहला सच्चाई, और यहाँ पे नॉन वायलेंस का मतलब क्या होता है बाबू, फटाफट आप लोग कमेंट करके बताइएगा बाबू जल्दी जल्दी। नॉन वायलेंस का मतलब क्या होता है, जल्दी जल्दी आप लोग बता दीजिए, जल्दी जल्दी एक बार बताइएगा नॉन वायलेंस का मतलब क्या होता है। बहुत बढ़िया, यहाँ पे देखिए बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे जवाब दिए हैं। तो यहाँ पे देखिए ही यूज the, यहाँ पे देखिए चीफ वेपन, तो गांधी जी क्या रखते थे बाबू, तो सच्चाई, और यहाँ पे क्या रखते थे बाबू, नॉन वायलेंसिंग, यानी यहाँ पे क्या होता है नॉन वायलेंस रखते थे, ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा सच्चाई। और यहाँ पे देखिए नॉन वायलेंस का मतलब होता है बाबू क्या होता है, ये होता है कि मतलब किसी के प्रति भेदभाव नहीं रखते थे, किसी के प्रति बाबू यहाँ पे देखिए झगड़ालू और यहाँ पे देखिए अशांति वाला काम नहीं करते थे, ये आप लोग याद रखिएगा। नॉन वायलेंसिंग रहते थे, ये आप लोग हमेशा याद रखिएगा। बहुत ही अच्छा आप लोगों ने कमेंट में बताया है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिएगा यहाँ पे बी ऑप्शन कि she is, यहाँ पे देखिए डैश मोस्ट ब्यूटीफुल गर्ल, यहाँ पे देखिए बेस्ट यहाँ पे आर्टिकल चूज करना है। यहाँ पे क्या लगा है कि she is, यहाँ पे क्या हो जाएगा मोस्ट ब्यूटीफुल, यानी कुछ तो खास है किसको मोस्ट ब्यूटीफुल गर्ल बोला जा रहा है। तो कोई भी खास चीज हो बाबू कोई भी खास चीज हो, कोई भी खास स्थान हो, खास जगह हो, तो उसके लिए हम द का प्रयोग करते हैं। तो क्या हो जाएगा she is the, यहाँ पे क्या लगेगा बाबू, she is the most beautiful girl. कोई भी आप देखिए यहाँ पे क्या है मोस्ट ब्यूटीफुल है, कुछ तो खास है बाबू तभी तो यहाँ पे मोस्ट ब्यूटीफुल है। तो यहाँ पे क्या लगेगा, खास चीजों के लिए हम द का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे देखिए बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे बताइए अगला बताइए यहाँ पे 21 नंबर की dash is known as the father of nation of Bapu, यानी किसे हम लोग राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं। तो किसे हम लोग जानते हैं बाबू, सभी को पता है, बताइए आंसर। यहाँ पे देखिए किसे जानते हैं हम लोग राष्ट्रपिता के नाम से, तो महात्मा गांधी जी को। यहाँ पे क्या हो जाएगा ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए बाबू 22 नंबर कि Everest is the dash highest, यहाँ आप देखिए माउंटेन, यानी यहाँ पे बेस्ट आर्टिकल आपको चूज ये करना है कि जो एवरेस्ट है वो हाईएस्ट क्या है बाबू। यहाँ पे देखिए एवरेस्ट is, यहाँ पे देखिए हाईएस्ट, तो यहाँ पे आपको पता है कि माउंटेन जो है, जो पहाड़ है, जो एवरेस्ट है सबसे ऊंची पहाड़ है, खास है ना कि सबसे ऊंचा पहाड़ क्या है बाबू, तो माउंट एवरेस्ट हमारा क्या है बाबू, सबसे ऊंचा पहाड़ है। तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊंचा पहाड़ है तो ये तो खास हो गया। तो यहाँ पे खास चीजों के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो द का प्रयोग करते हैं। तो Everest is the highest mountain, यानी सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है बाबू, तो यहाँ पे माउंटेन कौन सा हो जाएगा बाबू, तो एवरेस्ट। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए बाबू यहाँ पे 23 नंबर, 23 नंबर प्रश्न पूछा गया है कि when did doctor, यहाँ आप देखिए doctor Zakir Hussain delivered his speech, यानी यहाँ पे आपको बताना है कि वह यह भाषण कब दिए थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन भाषण कब दिए थे। इसका हिंदी हुआ कि भाषण वो कब दिए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, तो वो कब दिए थे, तो when the took oath, oath का मतलब क्या होता है, शपथ। यहाँ पे क्या होता है, शपथ होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो व्हेन, जब वह राष्ट्रपति पद का शपथ ले रहे थे तब, जब वह राष्ट्रपति पद का शपथ ले रहे थे तब वह भाषण दिए थे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, when he took oath as the prime minister, sorry president, यानी राष्ट्रपति पद के शपथ ले रहे थे तब। यहाँ पे सी ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 24 नंबर कि choose the correctly spelled word, यानी स्पेलिंग चूज करना है। Choose the correctly spelled word, यानी इसका सही यहाँ पे आपको क्या बताना है, प्लास्टिक का, कि प्लास्टिक का स्पेलिंग क्या होता है। तो प्लास्टिक का क्या हो जाएगा, PLASTIC। तो यहाँ पे देखिए पहला ही ऑप्शन हमको सही लग रहा है, पहला ही 100% सही हो जाएगा। बाकी PLE गलत है, PLE गलत है, PLI गलत है। क्या हो जाएगा, PLASTIC हो जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन क्या होगा बाबू, राइट आंसर हो जाएगा। सही कीजिए, ये आपके एग्जाम में आता है। अब देखिए यहाँ पे कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था, तो ये सभी को पता है कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था, तो 1897 में हुआ था। कहाँ पे, तो हैदराबाद में हुआ था। ये आपको याद रखना है, डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म 1897 में हैदराबाद में हुआ था, इन हैदराबाद। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा ए ऑप्शन। यहाँ पे देखिए कि which language has become a global language, यानी किस भाषा को हम लोग ग्लोबल भाषा कहते हैं, किस भाषा को हम लोग ग्लोबल भाषा के नाम से जानते हैं, किसे हम लोग ग्लोबल भाषा के नाम से जानते हैं, तो इंग्लिश को, हिंदी को, फ्रेंच को, कि आप देखें लैटिन को। तो यहाँ पे देखिए जो ग्लोबल लैंग्वेज है, जो हर देशों में बोला जाता है, कॉमन लैंग्वेज है, तो वो है इंग्लिश। इंग्लिश ही एक ऐसा लैंग्वेज है जो ग्लोबल है, विश्व के किसी भी देश में जाके बोलिएगा तो लोग समझ जाएंगे ये क्या होता है बाबू, ग्लोबल लैंग्वेज है कौन, तो इंग्लिश। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि डॉक्टर जाकिर हुसैन डाइड, यहाँ पे आपको नहीं दिखता होगा, हम लिख देते हैं यहाँ पे। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे उनका पूछा गया कि मृत्यु कब हुई थी, यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए जो डॉक्टर जाकिर हुसैन थे उनकी मृत्यु जो हुई थी बाबू 1969 को हुई थी। कितना बाबू, 1969 को उनकी मृत्यु हुई थी। कहाँ पे हुई थी, तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी बाबू। कहाँ पे, न्यू दिल्ली में हुई थी। ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे अगर आपसे पूछेगा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु कब हुई थी, तो 1969 में हुई थी। कहाँ पे, तो यहाँ पे ये न्यू दिल्ली में हुई थी। ये आप लोग याद रखिएगा। ये कितने नंबर के प्राइम, यहाँ पे देखिए राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट थे, तो बाबू ये थे बाबू तीसरे नंबर के। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन, अब जवाब दीजिए यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न का कि who decided to hit the snake, किसने प्लान बनाया कि सांप को मार देते हैं। यहाँ आप देखिए तो पढ़ाए नहीं है, एक पढ़ाए हुए पे ध्यान दीजिएगा, एक बिना पढ़ाए। देखिए जैसे ये नहीं पढ़ाए हुए हैं तो आपको भी कंफ्यूजन होगा क्या होगा, लेकिन जो हम पढ़ा दिए हैं उसमें आप लोग फटाफट जवाब दे रहे हैं। तो यहाँ देखिए who decide to hit the snake, तो DH Lawrence. यहाँ देखिए जो लेखक थे DH Lawrence, इन्होंने डिसाइड किया था स्नेक को मारने को, सांप को मारने को, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए 29 नंबर। 29 नंबर प्रश्न यहाँ पे है कि doctor Zakir Hussain born in, यानी डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो अभी बताए हैं कि उनका जो जन्म हुआ था हैदराबाद में हुआ था। कहाँ पे बाबू? हैदराबाद में हुआ था, ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि यहाँ पे देखिए dash was the great lover of nature. यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, 5 से 6 बार आ चुका है। ये सभी प्रश्न बाबू 3 से 4 बार अब तक पूछा जा चुका है, चाहे वह ग्रामर का हो चाहे वह बुक का हो। यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे बताइएगा कि dash was the great lover of nature. यहाँ पे क्या लिखना है, dash was the great lover of nature. तो कौन थे? तो John Keats was a great lover of nature. John Keats was a great lover of nature. यहाँ पे ए ऑप्शन क्या होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि डॉक्टर जाकिर हुसैन यहाँ पे क्या लिखा है बाबू, इंटर्ड the office with. यहाँ पे देखिए तो doctor Zakir Hussain entered the office is totally, यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेडिकेशन। यहाँ पे इंटर किए थे टोटली डेडिकेशन के साथ। यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा कि doctor Zakir Hussain entered the office with totally dedication. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे कि यहाँ पे the lips are feeling क्या हो जाएगा, एक पार्ट का नाम है बाबू। ये सब हम आपको नहीं पढ़ाए हैं, फिर भी आपको यहाँ देखिए थोड़ा थोड़ा दिक्कत होता होगा, क्योंकि अगर हम इसको पढ़ा देंगे तो फटाफट आंसर दीजिएगा। जैसे यहाँ देखिए इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर का दे रहे हैं, और यहाँ देखिए doctor Zakir Hussain Bharat is my home का दे रहे हैं। तो यहाँ पे बताइए dash live are feeling fast, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, the living are, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फीलिंग फास्ट हो जाएगा। चैप्टर का नाम है बाबू, ए ऑप्शन क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 33 नंबर। 33 नंबर बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट है बाबू, ये आप लोग याद रखिएगा। 33 नंबर प्रश्न है कि dash was the role model of doctor Zakir Hussain. यहाँ पे लिखा है dash was the role model of doctor Zakir Hussain. तो यहाँ पे देखिए डॉक्टर जो जाकिर हुसैन थे अपना रोल मॉडल किसे मानते थे, अपना रोल मॉडल बाबू किसे मानते हैं? तो यहाँ पे देखिए जो डॉक्टर जाकिर हुसैन तो अपने राष्ट्रपति पद पे रहते हुए भी डॉक्टर यहाँ पे देखिए राधा कृष्णन के बारे में, उनके योगदान के बारे में बताए थे। वो अपना रोल मॉडल किसे मानते थे? तो यहाँ देखिए सर्वपल्ली राधाकृष्णन को मानते थे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डॉक्टर या राधा कृष्णन हो जाएगा। रोल मॉडल किसे मानते थे? तो डॉक्टर राधाकृष्णन को मानते थे। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि who was the influenced by Gandhi ji.
कौन बाबू यहाँ पे देखिए प्रभावित होता है, इन्फ्लुएंस्ड का मतलब क्या, प्रभावित, यानी इसमें से कौन गांधी जी से प्रभावित थे, कौन बाबू? और ये बहुत ज्यादा बार पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे बताना है कि who was the influenced by Gandhi ji, यानी कौन गांधी जी से प्रभावित थे। तो जो मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे, ये क्या थे बाबू, ये गांधी जी से प्रभावित थे। मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो थे ये क्या थे बाबू, मार्टिन लूथर किंग जूनियर ये गांधी जी से प्रभावित थे। और ये यहाँ पे देखिए जो चैप्टर पढ़िएगा तो इसमें नेग्रो जनजाति का यहाँ पे, और यहाँ पे नेग्रो जनजाति के बारे में ये है, और गोरे लोगों के काले लोगों के बारे में। तो जब इसका समरी पढ़ाएंगे, चैप्टर पढ़ाएंगे, पूरा आपको समझ में आएगा। <coughs> तो यहाँ पे देखिए ये भी पूछा जाता है मार्टिन लूथर किंग क्या थे, तो ये नेग्रो जनजाति के थे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यानी काले एक प्रजाति है अमेरिका में काला गोरा का, उसी में काले प्रजाति के थे। यहाँ पे देखिए 35 नंबर प्रश्न कि doctor Zakir Hussain took at oath, oath का मतलब हम क्या बताएं बाबू, शपथ। यानी यहाँ पे जो चैप्टर पढ़ा चुके हैं ना, 1% आपको डाउट नहीं होता होगा, ये गारंटी। यहाँ पे बताइए कि doctor Zakir Hussain took at the oath loyalty of, यानी वो किसके, डॉक्टर जाकिर हुसैन किस चीज का शपथ लिए थे, एकदम यहाँ देखिए वफादार रहने का, तो कॉन्स्टिट्यूशन का शपथ लिए थे बाबू कि हम यहाँ पे संविधान का शपथ लेते हैं <coughs> कि संविधान के प्रति हम कभी भी वफादार रहेंगे। क्या बाबू शपथ लेते हैं क्या कि संविधान के प्रति हम क्या रहेंगे बाबू, हमेशा वफादार रहेंगे। डॉक्टर जाकिर हुसैन शपथ लेते हैं वफादारी का, किसका, तो कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान का शपथ लेते हैं कि हम संविधान के प्रति क्या रहेंगे बाबू, हमेशा वफादार रहेंगे। लॉयल्टी का मतलब क्या होता है बाबू, वफादार होता है। तो ये है हमारा 35 ऑब्जेक्टिव प्रश्न। अब बता दीजिएगा आप लोग कि 35 में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है, जल्दी जल्दी बताइए 35 में से कितना प्रश्न सही हुआ है। ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, जाके आप लोग फटाफट ऑनलाइन टेस्ट दीजिए। और यहाँ देखिए पीडीएफ डाउनलोड नहीं करने आता है तो चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उससे पहले आप लोग क्या कीजिए बाबू, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर दीजिए और शेयर आपको जरूर करना है बाबू। सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन होता है उसको दबा के ऑल पे कीजिए। वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट आप लोग लाइक कर दीजिएगा जल्दी जल्दी। जितने भी स्टूडेंट हैं व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, यहाँ पे हम अपना व्हाट्सअप नंबर लिख देते हैं 91 35 74 20 24। आप इसमें मैसेज करके बोलिए सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए बाबू सबसे पहले काम हम ये करते हैं कि आपको बता देते हैं कि आप लोग पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल क्रोम को खोलना है। तो यहाँ पे जैसे हम खोल रहे हैं वैसे ही कीजिएगा, कुछ ज़्यादा कम करने की जरूरत नहीं बाबू, जैसे बता रहे हैं वैसे ही कीजिएगा, आपका पीडीएफ जरूर डाउनलोड होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सर्च बार में लिखना है सिर्फ आपको ask board. यहाँ पे देखिए क्या लिखना है बाबू, यहाँ पे देखिए ask board लिखना है। जैसे यहाँ पे ask board लिख दीजिए, जैसे ही लिखिएगा यहाँ पे क्या होगा, ask board दिखाई देगा। इसी पे आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे ही कीजिएगा हमारा ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने आ जाएगा। आ गया बाबू, हमारा ऑफिशियल वेबसाइट क्या होगा आपके सामने आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहला जो काम करना है बाबू, तो यहाँ पे टेस्ट लिखा है, टेस्ट पे आपको सिंपली एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे ऐसा पेज आएगा। आप लोग क्या कीजिएगा, इसी पे एक बार क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे देखिए ऐड दिखाई देगा जो यहाँ पे, इस पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा और टेस्ट लिखा होगा 2 जुलाई का फिजिक्स का, आप लोग आके टेस्ट दे दीजिएगा। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए देख लीजिए सारा पीडीएफ इसी में है। आप पढ़ाई के साथ पैसे भी कमाएं। आप लोग आइए सुबह सुबह इसी पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए ऐसा पेज आएगा, आपको ऐड भी दिखेगा। तो जब तक ऐड पे क्लिक नहीं कीजिएगा आपका पीडीएफ डाउनलोड होना स्टार्ट नहीं हो पाएगा। यहाँ पे देखिए स्टार्ट बिजनेस 500 रुपये से इसी सब ऐसा ही देगा आपको ऐड, तो इसी पे आपको क्लिक करना है और नीचे यहाँ पे पढ़ते जाना है और यहाँ पे पीडीएफ मिलेगा, क्लिक करके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा बिल्कुल फ्री में। तो आइए फटाफट आके आप लोग पीडीएफ और नोट्स डाउनलोड कर लीजिए। तो thanks for watching, मिलते हैं ऐसी अगली क्लास में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए बाबू, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। टेक केयर एंड बाय, और सभी बच्चों को नमस्कार।